नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Shree Sundaram Academy के यूट्यूब चैनल पर। MPPSC प्रीलिम्स के यूनिट फर्स्ट में Bharatvarsh नाम का एक टॉपिक है इतिहास के अंतर्गत, भारतीय इतिहास के अंतर्गत। उस टॉपिक में भारत के कितने नाम हैं, भारत को किस काल में किस नाम से जाना जाता रहा, किस स्रोत में, किस अभिलेख में क्या नाम दिया गया है भारत का, उसको लेकर के यह वीडियो संक्षिप्त में मैं बताने जा रहा हूं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें। लगभग 20-22 नाम आपको भारत के देखने को मिलेंगे अलग-अलग स्रोतों में, अलग-अलग इतिहासकारों के द्वारा, अलग-अलग कालों में। ठीक है, यह वीडियो MPPSC प्रारंभिक परीक्षा के लिए तो उपयोगी है ही है, यूनिवर्सिटी की परीक्षाओं, अन्य परीक्षाओं जिसमें Bharatvarsh या भारतीय ज्ञान परंपरा चलता है, उसके लिए भी यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो देखिए, एक देश अनेक नाम के अंतर्गत Shree Sundaram Academy booster dose के तहत शुरू करने से पहले ही यदि आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अंत में इस वीडियो को यदि आपको पसंद आता है तो लाइक करके अवश्य जाएं। यदि कोई समस्या होती है तो निश्चित रूप से आप कमेंट के माध्यम से हमें बता सकते हैं। Bharatvarsh यह नाम सबसे पहले यदि किसी ग्रंथ में देखने को मिलता है तो वो अष्टाध्यायी, पाणिनि कृति अष्टाध्यायी में देखने को मिलता है। पहला वह ग्रंथ है जहां से हमें Bharatvarsh नाम देखने को प्राप्त होता है। ठीक है, यदि अभिलेख की बात की जाए तो सबसे पहले हाथी गुम्फा अभिलेख है, उड़ीसा के खारवेल शासक, शासक का यह अभिलेख है हाथी गुम्फा अभिलेख, जहां Bharatvarsh देखने को या लिखा हुआ सबसे पहले मिलता है। तो यदि आपसे कभी प्रश्न किया जाए कि वह ग्रंथ कौन सा पहला ग्रंथ है जहां, जहां सबसे पहले Bharatvarsh लिखा देखने को मिलता है, तो वह ग्रंथ है अष्टाध्यायी। लेकिन यदि आपसे यही प्रश्न पूछे कि वह अभिलेख पहला कौन सा है जहां आपको Bharatvarsh देखने को मिलता है, तो अभिलेखों की बात की जाए तो वह अभिलेख हाथी गुम्फा अभिलेख है, उड़ीसा के खारवेल शासक का। ठीक है, तीसरा, भारत शब्द जो है यह नाम कहाँ से आया, इसके लिए तीन संकल्पनाएं हैं, मतलब वो हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। तो पहली संकल्पना इसमें है कि जैन कथाओं में भारत का नाम भारत ही दिया गया है। जैन कथाओं में यह बात स्पष्ट की गई है कि ऋषभ देव के पुत्र का नाम भरत था, उनके नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा है। कॉन्सेप्ट नंबर एक। ठीक है, पूरा ध्यान से सुनेंगे, फिर वीडियो में आप लोग कहते हैं सर आप गलत बताते हैं, है ना। तो पहले तो आप लोग बारीकी पकड़ नहीं पाते हैं और मैं हर एक बारीकी के साथ उसको स्पष्ट करने की कोशिश करता हूं। तो देखिए, भारत आप लोग जानते हैं कि दुष्यंत एवं शाकुंतला के पुत्र भरत है ना, भरत कुल के कबीले के वो शासक थे, उनके नाम पे वो भी कॉन्सेप्ट इसमें है। लेकिन एक कॉन्सेप्ट यह भी है कि जैन कथाओं में ऋषभ देव के पुत्र का नाम भरत था और उन भरत के नाम पर जैन ग्रंथों में, जैन साहित्य में भी भारत, भारत देश का नाम भारत बताया गया है। कॉन्सेप्ट नंबर एक। कॉन्सेप्ट नंबर टू जो है, भरत थे ऋग्वैदिक जन जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं, पौरुष वंश की दुष्यंत एवं शाकुंतला के पुत्र भरत थे, उनके नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा है।
अगला एक कॉन्सेप्ट और है भारत तीन, तो ये तो खैर अलग बात है, वो इसी से संबंधित है। Bharatvarsh शब्द जो देखने को मिलता है वो ब्राह्मण ग्रंथों में भी देखने को मिलता है। तो यदि आपसे कभी पूछे कि ब्राह्मण ग्रंथों में भारत का नाम क्या आया है, तो ब्राह्मण ग्रंथों में भारत का नाम Bharatvarsh आया है, ठीक है। विष्णु पुराण में, विष्णु पुराण वह पहला ग्रंथ है जहां भारत का उल्लेख भारत के रूप में किया गया है। देखिए इधर हमने आपको बताया Bharatvarsh लिखा था हंती हाथी गुफा अभिलेख में और पाणिनि के अष्टाध्यायी में, लेकिन भारत शब्द जो है विष्णु पुराण में पहली बार देखने को मिलता है। Bharatvarsh नहीं, भारत शब्द, ठीक है। तो भारत शब्द पहली बार हिंदू ग्रंथों में देखें, माइथोलॉजी में देखें तो विष्णु पुराण में सबसे पहले देखने को मिलता है। विष्णु पुराण में भारत के लोगों के लिए, भारतीयों के लिए भारत संतति शब्द का इस्तेमाल किया गया है। भारत संतति, भारत के संतान, भारत संतति शब्द का इस्तेमाल किया गया है भारत के लिए विष्णु पुराण में, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। अगला है अजनाभ वर्ष। अजनाभ वर्ष जो है, अजनाभ वर्ष भागवत पुराण में यह शब्द देखने को मिलता है। तो आपसे कभी प्रश्न पूछे कि पहली बार अजनाभ वर्ष, अजनाभ वर्ष किस पुराण में देखने को मिलता है, कहाँ मिलता है, तो अजनाभ वर्ष शब्द पहली बार भागवत पुराण में देखने को मिलता है, ठीक है। जम्बू द्वीप शब्द जो है वो बौद्ध ग्रंथों में देखने को मिलता है। जम्बू द्वीप बौद्ध ग्रंथों में भारत के लिए देखने को मिलता है। तो इसमें लिखा है मौर्य शासन क्षेत्र जो है वो जम्बू द्वीप कहलाता है चाणक्य के अर्थशास्त्र में, ठीक है। वो भी बात आगे आई आएगी। आर्यावर्त ऋग्वैदिक काल में उत्तर भारत को कहा जाता था और ऋग्वैदिक काल में दक्षिणापथ जो है वो दक्षिण भारत को कहा जाता था। इंडिया शब्द की बात करें तो इंडिया शब्द यूनानियों द्वारा दिया गया शब्द है। इंडिया भारत के लिए इंडिया शब्द सबसे पहले यूनानियों ने दिया। इसके लिए लैटिन भाषा का शब्द इंडस है, वहां से आया ये शब्द, जो कि भारत में कपास की फसल से संबंधित है यह नाम, ठीक है। कहानी लंबी है, इसमें इंडिया में कपास को लोग इंडस बोलते हैं, इसलिए सिंधु घाटी क्षेत्र का क्षेत्र जहाँ पे कपास का उत्पादन होता था उस क्षेत्र को इन्होंने इंडस कहा और वह यहाँ की सबसे बड़ी नदी जो थी वो इंडस रिवर कहलाई और उसे इंडस से इंडिया शब्द निकला। और हिंदी में जब उसी इंडस को आ, नाम दिया गया तो उसको सिंडस या सिंडर शब्द भी एक था जिससे सिंधु शब्द की उत्पत्ति हुई, बाद में वो अपभ्रंश के कारण चेंज होता गया, ठीक है। तो हिंदुस्तान शब्द पहली बार फारसी भाषा का शब्द है हिंदुस्तान। मध्यकालीन लेखकों ने इस देश का नाम हिंदुस्तान रखा है। स्थान का स्थान, स्थान का मतलब होता है क्षेत्र, और हिंदुओं का क्षेत्र था इसलिए इसको हिंदुस्तान कहा। शासनीय अभिलेख में सबसे पहले देखिए, यदि आपसे प्रश्न पूछता है कि किस अभिलेख में पहली बार हिंदुस्तान शब्द का जिक्र हुआ है। तो हिंदुस्तान शब्द का पहली बार उल्लेख या जिक्र ससानी अभिलेख में हुआ है, ये बात ध्यान रखना है। ये ससानी क्षेत्र हखमानी वंश के शासकों के अंतर्गत एक क्षेत्र आता था जो भारत में उत्तर प्रदेश में भी था। तो वहां से प्राप्त अभिलेख में सबसे पहले हिंदुस्तान शब्द देखने को मिलता है। भारतीय संविधान के अनुसार यदि देश का नाम देखें तो भारतीय संविधान में दो नाम मिलते हैं, इंडिया और भारत। और लिखा है अनुच्छेद एक में India that is Bharat, India that is Bharat याद रखेंगे, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में यह नाम लिखा हुआ है। ह्वेनसांग चीनी यात्री आते हैं, देखते हैं कुछ यात्री आते हैं भारत में, यात्रा वृत्तांत इतिहासकार हैं, उनके अनुसार क्या भारत का नाम है। तो चीनी यात्री ह्वेनसांग ने भारत को भारत ही लिखा है। हेरोडोटस और मेगास्थनीज ये दो यूनानी इतिहासकार, तो हेरोडोटस ने इंडिका नामक ग्रंथ लिखा और इंडिका में इन्होंने इंडिया शब्द का ही उल्लेख किया है, ठीक है। तो सर्वप्रथम इंडिया शब्द का उल्लेख जो है वो एक्चुअली हेरोडोटस ने ही किया है। तो हेरोडोटस ने सबसे पहले इंडिया शब्द का उल्लेख किया है, ठीक है। ऐतिहासिक रूप से जहां से साक्ष्य मिलते हैं पुस्तकों का, ग्रंथों का, तो वो हेरोडोटस का ही मिलता है, जो सबसे पहले एक व्यवस्थित तरीके से इंडिया शब्द का उल्लेख किया है। हालांकि यह शब्द यूनानियों ने दिया था आ, सिकंदर के समय पर, पर वो इतना स्पष्ट साक्ष्य वहां से प्राप्त नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है। हिब्रू बाइबल में भारत का नाम, हिब्रू बाइबल में भारत का नाम होदू आता है, होदू, ठीक है। तो हिब्रू बाइबल के हिसाब से भारत का जो नाम इन्होंने वर्णित किया है वो होदू किया है, ठीक है। चाणक्य के अर्थशास्त्र में देश का नाम जम्बूद्वीप लिखा है। मौर्य क्षेत्र का नाम जो था, मौर्य वंश के शासक, शासकों का जो क्षेत्र था उसको जम्बूद्वीप कहते थे, जिसका संबंध जामुन के पेड़ों से है, ठीक है। तो जामुन के पेड़ों से जामुन को जम्बू नाम से संबोधित किया जाता था, तो उसके हिसाब से इस देश में जामुन के पेड़ बहुत ज़्यादा होने के कारण इसको जम्बूद्वीप कहा जाता था। अलबरूनी के अनुसार इस देश का नाम हिंद है। इतिहासकार, मध्यकालीन इतिहासकार अलबरूनी ने इस देश को हिंद नाम से संबोधित किया है। तो इनकी रचनाओं में देखेंगे जैसे तोतिये हिंद, ऐसे करके कुछ भी यदि लिखेंगे तो उसमें हिंद नाम आएगा, मतलब हिंदुस्तान को संक्षिप्त में हिंद ये लोग कह रहे हैं। एक ईरानी ग्रंथ है जिंद अवेस्ता, जो कि वैदिक काल के समकालीन, मतलब ऋग्वेद के समकालीन ग्रंथ है ईरान का। इसमें सात नदियों के क्षेत्र को, जो सरस्वती के आसपास की सात और नदियां हैं, उन नदियों के कारण इसको सप्त सैंधव क्षेत्र कहा गया है, जो कि पश्चिमोत्तर भारत ही इसमें आता है। तो जिंद अवेस्ता ग्रंथ में इस देश का नाम सप्त सैंधव लिखा हुआ है। ऐसे ही ईरानियों का एक और ग्रंथ है मेहरे यास्त्र एवं यासना। ये ईरानियों का ग्रंथ है मेहरे यास्त्र एवं यासना, ईरानी ग्रंथ है। इसमें इसी चीज को सप्त सैंधव को थोड़ा सा हप्त हिंदू में लिखा है। ईरानी लोग सा को हा पढ़ते थे, सा को हा पढ़ते थे, तो ये सा का हा करेंगे तो सप्त हो जाएगा और सैंधव को हिंदू करेंगे तो हिंदू हो जाएगा। यहीं से ये शब्द भी आया है। तो मेहरे यास्त एवं यासना में इस देश का नाम, इस क्षेत्र का नाम जो सप्त सैंधव क्षेत्र था वो हप्त हिंदू आया है, ठीक है।
इतिहासकार इतसिंह ने इतिहासकार इतसिंह ने इस देश को दो नामों से संबोधित किया है। चीनी इतिहासकार हैं इतसिंह, इन्होंने आर्य देश और ब्रह्म देश कहा है इस देश को, आर्य देश और ब्रह्म देश कहा है इस देश को, ठीक है। पुराणों एवं मनु स्मृति में भारत देश का नाम देवभूमि लिखा हुआ है, ठीक है। तो पुराणों एवं मनु स्मृति में इस देश के लिए देवभूमि शब्द इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से लगभग हम 20-22 प्रकार से इस देश का नाम देखते हैं जो Bharatvarsh टॉपिक के अंतर्गत आता है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जब भारतीय संविधान में देश के नाम को लेकर के चर्चा हो रही थी तो संविधान सभा में देश के नाम को लेकर के चर्चा 18 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। इस चर्चा में डॉक्टर एच वी कामत ने Bharatvarsh नाम रखने का सुझाव दिया था, लेकिन सर्वसम्मत से इंडिया दैट इज भारत नाम रखना पड़ा, ठीक है। तो इस प्रकार से Bharatvarsh के अंतर्गत हम लोग इतना टॉपिक पढ़ते हैं। भारत का सही नाम क्या Bharatvarsh होना चाहिए या इंडिया दैट इज भारत सही लिखा है, आपके अनुसार से क्या है आप हमें कमेंट पे बता सकते हैं। लेकिन परीक्षा के दृष्टिकोण से जितने टॉपिक इंपॉर्टेंट थे इसके अंतर्गत वो हमने कवर किया। वीडियो समाप्त होता है। वीडियो को एक बार लाइक कर लें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। जिन सज्जनों को इस वीडियो की ज़रूरत हो सकती है उनको यह शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।